वीडियो देख रहे सभी व्यूअर्स को मेरा नमस्कार। हम हमारे चारों ओर पेड़ पौधों को देखते हैं। आपने देखा होगा पेड़ पौधे विभिन्न प्रकार के होते हैं। जिस प्रकार से ये बाहर से हमको देखने में अलग अलग दिखाई देते हैं, ऐसे ही पेड़ पौधों की जो अंदर की संरचनाएँ होती हैं, इनका जो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है, वो भी सभी से आपस में भिन्न भिन्न होता है। आप जानते हो कि पेड़ पौधे हमको CO2 के बदले में ऑक्सीजन देते हैं। यदि हमें ऑक्सीजन ना मिले तो हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। और भी पेड़ पौधे हमारे लिए विभिन्न प्रकार से बहुत उपयोगी हैं। तो पेड़ पौधों को और अधिक करीब से जानने के हम प्रयास करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा नया सफ़र पेड़ पौधों के साथ में। science की जिस ब्रांच में हम plants की स्टडी करते हैं उसे बोलते हैं botany. ये आप seed देख रहे हो, मतलब बीज। ये है ग्राम seed, चने का बीज। ये है मेज seed, मक्के का बीज। तो आप इनको देख करके क्या समझ रहे हो कि जो आपने देखे भी होंगे, जो seed होते हैं वो विभिन्न प्रकार के होते हैं, मतलब अलग-अलग साइज में, छोटे बड़े मोटे पतले, और शेप भी अलग-अलग होता है। जैसे ये है, ये थोड़ा हार्ट शेप है और ये थोड़ा ओवल शेप है। ऐसे ही किडनी शेप भी होते हैं। जैसे आपने राजमा देखा होगा, राजमा जो होता है वो किडनी शेप होता है। तो जब हम इन seed को या बीज को हम मिट्टी में बो देते हैं और फिर मिट्टी में इसको हम पानी देते हैं, ठीक है, तो पानी से इस seed का जो ऊपर वाला कवर है ना, हार्ड छिलका, वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। और फिर ये जो seed है इसको सनलाइट मिलती है, मतलब सूरज की धूप मिलती है। तो ये क्या करते हैं, मिट्टी, वाटर और सनलाइट, इन सबको ले करके अपने लिए फूड बनाता है, खाना बनाता है। तो इसे मिट्टी में, ज़मीन के अंदर है मिट्टी में, तो मिट्टी मिलेगी और हम पानी दे देंगे और इसको सनलाइट से लाइट मिल जाएगी। तो ये क्या करेगा, इसका छिलका भी सॉफ्ट हो जाएगा, तो इसके अंदर जो पार्ट होते हैं वो ग्रो करने लग जाते हैं, ठीक है। तो हम और अच्छे से समझते हैं इसको आगे कैसे। देखिए, देखो जैसे ये एक seed है, राजमा हमारा किडनी शेप है, तो ये किडनी बीन seed हो गया, मतलब कि किडनी शेप। और यही seed जब हमने मिट्टी में दे दिया है, मिट्टी में दबा दिया है, हमने उसको पानी दिया, तो पानी से ऊपर को जो कवर है वो सॉफ्ट हो जाएगा, मतलब ये वाला कवर सॉफ्ट हो जाएगा। तो जब ये वाला सॉफ्ट हो जाएगा और सनलाइट से इसको लाइट मिलेगी, तो इसके यहाँ के पार्ट से, ठीक है, ये जो पार्ट देख रहे हो आप, यहाँ से ये ग्रो करेगा, कहते हैं ना अंकुर निकलना, ठीक है। तो यहाँ नीचे वाले पार्ट से इसके रूट बन जाएगी, तो इसको हम बोलेंगे बेबी रूट, और ऊपर वाले ग्रो करेगा ये, तो उसको हम बोलेंगे बेबी शूट।
बेबी रूट जो है वो बनाएगी नीचे की रूट यानी जड़, और बेबी शूट जो है वो बनाएगा ऊपर का स्टेम। शूट यानी होता है ऊपर का पार्ट जो होता है, जो मिट्टी से ऊपर का पार्ट होता है हम उसको बोलते हैं शूट, और जो मिट्टी से नीचे का पार्ट होता है हम उसको बोलते हैं रूट। तो शूट और रूट दोनों मिलकर के एक प्लांट बना रहे हैं, है ना, क्योंकि मिट्टी के नीचे जाएगी रूट जो खाना बना बना के ऊपर भेजेगी, और ऊपर वाला पार्ट बनाएगा शूट जिसमें कि बहुत सारी लीव्स निकलेंगी स्टेम में, फिर फ्लावर बनेंगे, उसमें फ्रूट्स बनेंगे, ठीक है, फिर seed बनेगा। तो इन दोनों को मिला करके बोलते हैं एम्ब्रियो, मतलब कि एक नया बेबी। इसको बोलेंगे बेबी रूट, बेबी शूट को हम बोलेंगे प्लांट का एक नया बेबी, मतलब कि एम्ब्रियो, ठीक है। तो एम्ब्रियो से ही एक नया प्लांट डेवलप हो जाता है, ठीक है। और जहाँ से ये बेबी मतलब एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है उन दोनों को पार्ट को हम बोल रहे हैं कॉटिलिडन्स, ठीक है। और ऊपर वाला कवर जो है, जो पानी से एब्जॉर्ब करके सॉफ्ट हो जाता है, उसे बोलते हैं seed कोट। जैसे कोट होता है ना ऊपर से किसी चीज़ को सेफ रखता है, तो इसका जो ये ऊपर वाला कवर है, seed कोट है, ये इस वाले कॉटिलिडन्स को प्रोटेक्ट करता है, यानी इसको सेफ बनाए रखता है। तो एक बार फिर देख लेते हैं, जब हमने इस seed को मिट्टी में दिया तो पानी देंगे, पानी से ऊपर का जो कवर है seed कोट, ये सॉफ्ट हो जाएगा। सॉफ्ट हो जाने के बाद में जो कॉटिलिडन्स हैं ये भी पानी को एब्जॉर्ब करेंगे, तो इसके यहाँ वाले पार्ट से एम्ब्रियो डेवलप होगा। एम्ब्रियो में होगा baby root and baby shoot. Baby root बनाएगा नीचे वाला जो मिट्टी में नीचे रहता है पार्ट, और बेबी शूट बनाएगा ऊपर वाला पार्ट जो मिट्टी के ऊपर रहेगा। अब ये आगे कैसे डेवलप करेगा ये जानने के लिए हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.